ओम नमश्युवाय जैमातती दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का व्रत त्योहार उपाय चैनल में दोस्तों सावन का पवित्र महिना शुरू हो चुका है और इसमें बहुत सारे त्योहार भी आते हैं इसमें सबसे खास होता है हर्याली तीच का त्योहार जो की सभी सुहागिन महिलाएं बहुत ही उत्सहा के साथ मनाती हैं हर्याली तीच के त्योहार पर सभी सुहागिन महिलाएं अपने पती की लंबी उम्र और सुख सो भागे की कामना करती हैं और व्रत रखती हैं इसलिए इस व्रत को काफी कठिन भी माना गया है लेकिन कुछ जगों पर व्रत ना रखकर सुहागिन महिलाएं माता पार्वती और भगवान शिफ से अपने पती के लंबी उम्र की कामना करती है उनके सुखी जीवन की भी कामना करती है साथी सोलह श्रिंगार करती हैं, सच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् ला सकती हैं, अखंड स्वभागे की प्राप्ती का आशिरवात भी प्राप्त कर सकती हैं. जो कि अगर आप हर्याली 3 के दिन करते हैं, तो भगवान भोली शंकर और माता पार्वती माता गौरी की क्रिपा से आपकी सभी मनुकामनाई पूरी होगी. इन उपायों को बहुत ध्यान से सुनियेगा बीच में से वीडियो को स्किप बिलकुल ना करें अगर आप इन उपायों को करती हैं तो आपको अखंड सौभागी की प्रात्ती होगी आपकी सभी मनों कामनाव फूरी होगी वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी टच कर दें आगे वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए ध्यान से सुनिये दोस्तों मैं उपाय आपको जो बताने वाली हो सबसे पहला उपाय है कि आपको हर्याली तीच के दिन माता पार्वती को लाल रंग की चुनरी अर्पित करने के बाद आपको ओम गौरी शंकराय नमहा मंत्र का जाप करना होगा इस मंत्र को आप 108 बार जब कर सकते हैं चुनरी के एक कोने में आप अपनी इच्छा और शंता के अनुसार पैसे बांदें पूजा खत्म होने के बाद चुनरी में से पैसे निकाल कर आप उन्हें अपने पास तिजोरी में रख लें ऐसा करने से आपके पती की नौकरी में व्यवसाय में उनको खूब तरक्की मिलेगी दूसरे उपाई के अनुसार आपको करना ये है कि हर्याली तीच के दिन माता पार्वती को खीर का भूग लगाए इसके बाद इस खीर को आप अपने पती को खिलाए व्रत का पारण करने के बाद खुद भी आप इस खीर का सेवन करें इससे पती-पती के बीच का लिष्टा बहुत ही मधुर होता है और आपसी प्रेम भी भढ़ता है तीसरे उपाय के अनुसार आप इस दिन पोजा संपन करने के बाद पाच बुजुर्ग सुहागिन महिलाओं को साड़ी और बिच्छिया का दान करें और उनसे आशिरवाद भी ले साथ ही पती के पाउं छुकर भी उनका आशिरवाद जरूर लें ऐसा करने से आपके सुहाग की उम्र लंबी होगी चौथे उपाय के अनुसार जिन महिलाओं की विभा में बाधा आ रही है उन्हें इस दिन विधी विधान से यह वरत करना चाहिए और ऐसी मानेता भी है कि हर्टालीका तीज के दिन वरत और विधी वध पूजन करने से सभी मुरादे पूरी होती है इस वरत को करने से आपका विभावी शीख्र होगा पाच्वे उपाई के अनुसार हर्ताली का तीज के दिन आप पती के हाथ से अपने मांग में सिंदूर भरवाएं इससे आपके और आपके पती के बीच का रिष्टा मजबूत बनता है दामपत्य जीवन में आपसी प्रेम भी बढ़ेगा तो दोस्तों ये थे कुछ खास उपायत जो कि आप हर्याली तीज के दिन अगर करते हैं तो आपको निश्चित लाप होगा आपके पती की उम्र लंबी होगी आपका दामपत्य जीवन सुखी रहेगा और आपके रिष्टों में मधूरता आएगी नया शकरती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा साथ ही वीडियो पसंद आने पर उसे लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें व्रत्य हर उपाई चैनल देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद ओम नमस्षिवाए जैमाता दे